साल का आखरी महिना यानि दिसम्मर आने वाला है और ताज ताज बहुत सारे स्मार्ट पॉन मिलाने वाला है और हमारे अंदर जो जुवाला धदक रहा है उसे ये पॉन ही बुजा सकते हैं और इनमें से कुछ कुछ स्पेशल पॉन ऐसे हैं जिनके अंदर लेटेस्ट फार्ट मिलने वाली है मतलब Snapdragon 8 Gen 3 Dimensity 9300 इसलिए इस रेंज में जो सबसे पहले स्मार्ट पॉन हमने रखे हैं वह हैं 50,000 से अब आओ और इसमें सबसे पहले स्मार्ट पॉन स्रीज है वीवो X100 इस स्रीज के अंदर आपको मिलेगा MediaTek Dimensity 9300 प्लस 6.8 इंचेज की Super AMOLED Quad HD प्लस 120 Hz वाले डिस्पले इसके अंदर 64 Mbps का primary sensor है और 5,400 mAh की बेटरी है आज तक किसी flexic phone के अंदर 5000 से उपर मिली ही नहीं है वाई 120 वोट की charging भी आती है उपर से और इस साल के end तक मतलब Christmas के ओपर most probably आपको ये series most probably क्या 100% मान लो ये series आपको अपने हातों में मिल जाए अगला है मेरा personal favorite phone IQ 12 IQ 11 मुझे इतना जदा पसंदा कि इसके black color को देखके मैंने black pant black t-shirt ली आईशन पिछ जयादा नहीं हो गया है और अब मैंने IQ 12 देखा वाई white color में आ रहा है अब मेरे को white कपड़े लेने पड़ेंगे कुछ senses बात लिए और IQ ने पिछली बार के तरह बहुत ही special सा फोन बनाया है बैक से आपको BMW वाला सा लोगो देखने को मलता है साथ ही में जो camera framing है उसके इर्दगित बहुत अच्छा सा काम किया है इसने आपको मिलेगी 6.7 inches की OLED 144 Hz बाले डिस्प्ले और performance के लिए इसके अंदर है Qualcomm Snapdragon 8 Generation 3 साथ ही में 64 Megapixel का OIS वाला camera और इस बार टेली फोटो सेंसर भी आने वाला है जिसमें 100 X zoom है और यह phone 12 December को launch हो रहा है most probably उसी दिन या फिर आज के तीन दिन बाद आपको IQ 12 के unboxing मिल जाएगी हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करो गाईज अगला है Xiaomi की नमर और प्लेक्सिप सीरीज Xiaomi 14 and 14 Pro दोनों की वीडियो हमने आपको दे दिये जिसमें 14 जो है वो इंडिया में सायद ना है लेकिन 14 Pro आपके सामने आएगा 14 14 से ऐसे फोड़ने वाली फील आ रही है इसके कैमरास की जो इमेज प्रोडेक्शन है वो नेक्स्ट लेवल है मतलब इसके और इसके चोटे भाई के वीडियो कर दी है आपको आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा उसको जाकर चेकाउट करना भाई बहुत बहुत ही कमाल का पोन है इसका हमने शाओमी 14 प्रो वर्सेज आइफोन 15 प्रो मैक्स भी करा है तो इसके बाद इसको भी कई की माहुन में बीच कर देता है और इसके बाद जो अगला फोन है वो है वन प्लस 12 बाई यह वाली फ्लेक्सिप सेरीज है और वन प्लस साल में इसको एक ही बाद लाँच करता है इसलिए बार 11 भी ठीक टाक फोन था इस बार 12 करवड एमोलेड डिस्प्ले के साथ आने वाला है अगें भाई पिसली बार भी आया था और पावर के लिए इसके अंदर स्नैपडेगन 8 जनलिशन 3 है और हम सब को बताए कि वन प्लस इंडस्ट्री में जो भी हाडवेर बैस्क लेवल का वैलेवल होता है क्योंकि इनका वन प्लस ओपन भी अमने टेस्ट करा था इसके अंदर कोई क्रीज वगरा नहीं है ये वन ओप दा परफेक्ट मोडल है इन फ्लेक्सिव फोन्स में तो डिफिनेटी मुझे लगता है कि इस बार का वन प्लस ट्वल भी कुछ ना कुछ तो इस पेसल लेकर आएगा अगली है ओपो की रैनो सीरीज ओपो रैनो 11 सीरीज अब ये फोन उनके लिए बिल्कुल मसालेदार हो सकता है जिनको एकदम इसको वाला लव है ओपो से इसका डिजाइन आपको ओपो रैनो 10 सीरीज की तरह ही देखने को मिलेगा ये फोन भी बहुत ही कमाल दिखता हूँ ये फोन भी ऐसा लग रहा है कि अभी अभी लौज हुए थे पर अभी आते ही बाई 11 सीरीज भी मतलब इनके कैमरास को मने टेस्ट किया भाई बहुत नेक्स लेवल कैमरास थे कैमरा की पोजिशन ही आपको 11 के अंदर चेंजिस देखने को मिलेंगे बाकी कलर्स के अंदर हर बार ही ओपो कुछ ना कुछ नया करता है इस बार भी करेगा बाकी जो सीजे होंगी वो ओल मोस्ट सिमिलर आपको मिलने वाले है 6.78-inch की Super AMOLED डिस्प्ले है with 120Hz higher refresh rate इस सीरीज के अंदर आपको 50Mbps के primary sensor मिल सकते हैं इस बार भी आपको टेली फोटो सेंसर देखने को मिलेगा और फ्रंट में होंगी दोनों में ही 32-32Mbps के selfie sensor और तागत के लिए इनके अंदर आने वाला है Mediatek Dimensity 8200 और इसके आगे अगल इसके अंदर 6.6-inch की PLS LCD डिस्प्ले है 5000Mbps के battery 25V की Fast Charging मतलब को लिए गया वही है जो मिला जुला के निकलता है कुछ ऐसा मेरे को special नहीं लगा कि जो अबिदम फार तोड के निकल जाए चेक ठीक है सही लेंगे थोड़ा सा 50MP के ट्रीपल रेर कैमराज होंगे 5000Mbps की बेटरी और उसके साथ 25V की Fast Charging लेकिन Fast Charging सपोर्ट ही है चार्जर बोक्समें नहीं मिलता इनमें और नेक्स पॉन में अंडर 25,000 में है Poco X6 5G और इस पॉन के अंदर इंट्रेसिंग चीज़ है 200MP का कैमरा एक तो 25,000 के निचे आपको 200MP मिलने वाला है यही सेम सेंसर आपको Realme 11 Pro Plus के अंदर देखने को मिला था लेकिन फैक्ट यह है कि जिस प्रोसेसर के साथ ही आया था व सबसे लेटेस्ट और Redmi Note Series का सबसे पावफुल फोन Redmi Note 13 Pro Plus अब Pro and Pro Plus आपको देखने को मिल सकते हैं अराउंड 25,000 की प्राइस रेंज में और यह इस प्राइस रेंज में one of the best smartphone होंगे क्योंकि Redmi वेल्यू फोनी चीज़े देने के लिए जाना जाता है इसके अंदर आपको Dimensity 70 200 वाला प्रोसेसर 120 वोर्ट की फास्ट चार्जिंग 120 हर्स की डिस्प्ले सूपर एमोलेड पैनल 200 मेगाविक्सिल के कैमरा जो 16 GB और यह अराउंड दिसंबर में आपको देखने को मिलेगा लेकिन आपके लिए वीडियो एक महीने पहले ही जा चुकी है है हम बहुत फास्ट है लिटरली बहुत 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 फास्ट तो आप उपर जागे आई बटन में मस्ट वीडियो देख लेना आपको मिल जाएगा कि भाई क्या-क्या मिलने वाले और अगला फोन है ओनर तोड एक्स नाइन टी मतलब इसका बड़ा भाई आने वाला है अब ओनर एक्स नाइन वाले हैं वो अराउंड 20,000 की प्राइस रेंग में लोंच होंगे जिसमें सबसे पहले है Poco X6 Neo इसमें आपको 6.67 नीचे की सूपर AMOLED इसमें मेलेगी विट बागी सारी सीजें में एकदब मस्मस होने वाले हैं जिसमें Mediatek Diagnostry 6080 वाला प्रोसेसर होगा 5000 mAh की वेटरी यह फोन आराउंड 15 डिसमबर आपको मिल जाएगा और अगले वो फोन जो 13 स्रीज से अपना वास्ता रखते हैं Redmi Note 13 and 13 Pro इसके अंदर आपको Mediatek Diagnostry 6080 वाला प्रोसेसर मिलेगा 100 Megapixel के कैमरा है साथी में जो 13 Pro है वो Snapdragon 7s Gen 2 को लेके आएगा 6.6 इंचे की Full HD Plus Super AMOLED डिस्पल में से एक थी एक साल पहले इसकी प्राइस अराउंड 15,000 से स्टार्ट होगे 25,000 तक जाएगे मतलब 15,20,25 और अगला जो फोन है वो है लावा की तरफ से लावा अगनी 2S जब लावा अगनी 2 लोंच हुआ था तो अराउंड 20,000 की प्राइस में इसका कोई competition भी था भाई मस करेंगे तभी तो पैसा कम होगा ना भाई तो अराउंड 15,000 की प्राइस में आपको एक बड़िया चोईस मिल जाएगे इतने सारे फोन थे जो आपको आने वाले महिने में देखने को मिलेंगे मतलब ओल्मोस्ट ये बहुत जाए बहुत जादा फोन है जो हम अन्बॉक्स क